हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं price action trading strategy कि हम इससे दिन में डेली प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं। तो मैं बड़ा चार्ट ओपन कर लेता हूँ। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ यहाँ पे कि इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। जो सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ती है सपोर्ट और रेजिस्टेंस की, कि ये कहाँ पे सपोर्ट लेगा और कहाँ पे रेजिस्टेंस लेगा। अगर आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में नहीं जानते तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। यहाँ पे मैं इसे ड्रॉ करूंगा, सपोर्ट को भी और रेजिस्टेंस को भी, जिससे हमें पता लग जाएगा कि ये कि स्टॉक कहाँ से सपोर्ट लेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस। देखो यहाँ पे ये गैप अप ओपन हुआ है, ये वन अक्टूबर का चार्ट है जो कि आज मतलब बहुत ही उल्टा चला है मार्केट, ऊपर ही बना रहा, गैप भी मतलब फुलफिल नहीं करा। देखो यहाँ पे जहाँ पे कैंडल ओपन हुई, एक तो ये सपोर्ट होगा हमारा कि यहाँ पे ये हिट करके वापस जा सकती है। दूसरा जहाँ पे ये क्लोज हुई पहली कैंडल, एक वहां पे लगा देते हैं हम, ये हमारा सपोर्ट हो गया। ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने फाइव मिनट सेलेक्ट कर रखा है अपने अकॉर्डिंग। आप मतलब कुछ लोग ट्रेड करना पसंद करते हैं वन मिनट में, पर लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप इस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप फाइव मिनट का टाइम फ्रेम करो, लेकिन वन मिनट में भी ये बहुत अच्छे सिग्नल दिखाता है, हम वो भी समझेंगे। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जब ये इसे ब्रेक कर देता है तो तब भी हम सपोर्ट लेते हैं। यहाँ पे आप दिखाई, मतलब फिलहाल तो आप इतना लगाओ। दूसरा आप सपोर्ट कहाँ पे लगा सकते हो, देखो मान लेते हैं यहाँ से तो मार्केट ऊपर ही चला गया, पर लेकिन हमारा अगला सपोर्ट कहाँ पे हो सकता है, जहां पे हमारा मार्केट कल क्लोज हुआ था, इसने अप मारा था, ये हो गया, और जहां पे डाउन मारा था, ये हो गया। देखो यहाँ पे बहुत सारे सपोर्ट ले, चलो हम इसे बाद में समझेंगे, फिलहाल आप इतना समझो, ये हो गया हमारा। दूसरा एक चीज और, जैसे यहाँ पे मार्केट ने हाई मारा तो यहाँ पे अगर कैंडल उसके बाद रेड बन जाती है तो इसे भी हम सपोर्ट मान के चलेंगे। यहाँ पे देखो ये यहाँ पे मतलब रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। दूसरा जिसने जितना इसने लो मारा तो उस पे भी एक लाइन खींच देंगे। इससे क्या होगा कि अगर ये इसे ब्रेक करता तो ये यहाँ पे भी सपोर्ट ले सकता था या फिर यहाँ पे, यानी कि हमें पता लगता रहता। दूसरा जो भी इसने हाई मारा उस पे कर दो, देखो यहाँ पे कितना अच्छा मतलब वो लिया है। दूसरा जब इसने लो मारा जो भी, उस पे भी आप क्लिक कर दो, देखो यहाँ पे भी ये सपोर्ट लेके वापस चला गया है। तो यानी कि मेरे हिसाब से अब मैं ये समझ सकता हूँ कि आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पता लगाना अच्छे तरीके से समझ गए। तो इस चीज़ को समझ गए। तो मैं यहाँ से आपको अब दिखाता हूँ, अब हमें दूसरी चीज़ सीखनी है, ट्रेंड लाइन किस तरीके से ड्रॉ की जाती है। यहाँ पे हम ट्रेंड लाइन लेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही होगी।
मैं आपको अभी ड्रॉ करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे इस कैंडल के लो पे क्लिक करेंगे हम और ये लाइन ऐसे ड्रॉ कर देंगे। इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें बाई और सेलिंग के सिग्नल पता लगते हैं। जैसे इससे ऊपर चला गया तो हम यहाँ पे बाई नहीं कर सकते क्योंकि हमारा लॉस हो सकता है। हम बाई किस सिचुएशन पे करेंगे? जब ये कैंडल वापस से नीचे आएगा और इस पे हिट करेगा कहीं भी इस लाइन पे। देखो हम यहाँ पे बाई कर सकते थे, अगर यहाँ पे बाई करते तो हम इतने लॉस में रहते, पर लेकिन अगर यहाँ से बाई करते तो एकदम से इसने जंप लिया, ये फिर से वापस आएगा, हमें बाई का सिग्नल मिलेगा, फिर यहाँ से बाई कर सकते थे, फिर ये ऊपर गया। यानी कि जब भी ये इस ट्रेंड लाइन को टच करता है फिर ऊपर जाएगा तब हम बाई कर सकते हैं। और सेल कब करना है? जब ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे आएगा और रेड कैंडल बनेगी तब हम सेलिंग पोजीशन ले सकते हैं। तो ये चीज समझ गए कि आपको कब बाई करना है, कब सेलिंग करना है। इसी तरीके से हम ट्रेंड लाइन पहचान सकते हैं। कभी-कभी देखो एक यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे भी मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। हमें इस तरीके से ही सिग्नल लेने हैं। जैसे ये देखो कितना अच्छा ट्रेंड लाइन बन रहा है, ये देखो यहाँ पे। अब इस चीज को समझो, ये यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया और फिर इसने यहाँ पे फिर से सपोर्ट लिया। और जब ये इसे ब्रेक कर देगा, जब यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया इसे, तो हम यहाँ से सेलिंग पोजीशन भी ले सकते हैं, क्योंकि जब भी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो स्टॉक प्राइस एकदम से ही बहुत नीचे जाता है और यहाँ पे जल्दी हमें क्विक प्रॉफिट मिल जाता है। मैं आगे आपको ऐसी बहुत सारी ट्रेंड लाइन दिखाऊंगा, हम रोज लेंगे। दूसरा, हम सिग्नल कहाँ पे ले सकते हैं कि ये देखो ये इसी रेंज में घूम रहा है। हमने यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस की जो लाइन खींची थी ये इसी में घूम रहा है। यहाँ पे रजिस्ट करके फिर नीचे, यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर ऊपर, फिर ऊपर, फिर नीचे। हम यहाँ से भी बाइंग और सेलिंग ले सकते हैं। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी आपको पता लग गया। अब मैं आपको पहले दिन पे लेके चलता हूँ, इन्हें मैं रिमूव कर देता हूँ। जैसे इससे पहले दिन हमारा पहला रूल क्या था, जहां पे कैंडल ओपन हो वो तो होगा हमारा पहला सपोर्ट, ठीक है। अगर इसे ब्रेक करके ऊपर जाता है तो तब हम बाइंग पोजीशन भी बना सकते हैं। उसी कैंडल का लो ये हो गया हमारा नीचे का, यानी कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कुछ भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर ये ब्रेक करके नीचे चला गया तो हम यहाँ पे सेलिंग पोजीशन ले सकते थे, और ये फिर से ऊपर आया और यहीं से ही रजिस्ट करके फिर नीचे चला गया, और देखो जब इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया तो ये इस पे सपोर्ट लिया है। यहाँ पे देखो इससे ऊपर ये गया ही नहीं, क्योंकि ये इसके लिए सपोर्ट की तरह काम करी। तो यानी कि अगर जिसे नॉलेज हो सपोर्ट लाइन खींचने की या रेजिस्टेंस लाइन खींचने की, तो वो यहाँ से भी सेल कर सकता था। और अगर वो यहाँ से सेल करता, देखो कितना अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमें पता है कि अगर वो यहाँ से रजिस्ट होगा तो वो सपोर्ट कहाँ पे लेगा, यहाँ पे, क्योंकि हमने ये लाइन ड्रॉ कर है। देखो ये इसी के बीच में घूम रहा है। जब ये, जब इसे ब्रेक करेगा तब ये ऊपर गया, तो तब हम यहाँ से बाइंग सिग्नल ले सकते थे। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो आपको पता लग गए। अब हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना सीखते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, इसे मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे हमने क्लिक किया ऐसे, देखो एक लाइन ये होगी हमारी, यानी कि ये बार बार इस पे रजिस्ट करके फिर नीचे आ रहा है, फिर टकरा रहा है, और जब ये इसे ब्रेक कर देगा तो एकदम से ऊपर जाएगा। तो ये देखो कितना ऊपर गया। ठीक है, यहाँ से हमें पता लग गया। मैं आपको इससे पहले भी दिखाता हूँ, इससे आगे चलते हैं हम। यहाँ पे हम ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं एक छोटी सी लाइन, यानी कि ये हमें क्या बताएगी, देखो ये हमें बताएगी कि अगर इसने इसे ब्रेक कर दिया तो ये नीचे की तरफ जाएगा, और अगर ब्रेक नहीं किया तो ये बार बार इस पे सपोर्ट लेता रहेगा। जैसे इसने इसे, मतलब यहाँ पे तो ये सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, लेकिन यहाँ पे भी ये सपोर्ट लेने आया था, इसने ब्रेक कर दिया, तो ये देखो कितना नीचे गया। अगर हम यहाँ से भी सेलिंग पोजीशन लेते तो हम इतना प्रॉफिट ले सकते थे। सपोर्ट लाइन और ट्रेंड लाइन आपको मतलब खींचना बहुत आना चाहिए अगर आप वाकई में ही इस मार्केट में प्रॉफिट कमाना चाहते हैं। मैं आपको यहाँ पे भी खींच के दिखाता हूँ, इसकी प्रैक्टिस करो, इससे मार्केट को समझो। देखो ये यहाँ पे मैंने ये ड्रॉ कर दी, ये देखो यहाँ पे कितना अच्छा बना रही है। यहाँ पे ये सपोर्ट लेके आया, फिर ऊपर गया, फिर इस पे सपोर्ट लेके आया, फिर ऊपर गया, फिर इस पे सपोर्ट लेके आया। जब ये इसे ब्रेक करेगा तब हम सेलिंग पोजीशन ले सकते हैं, और जब ये इस पे आएगा तो तब हम बार बार बाइंग पोजीशन ले सकते हैं। ये चीज़ आपको समझ गई, मैं आपको बहुत करके दिखाऊंगा ये बहुत सारी चीज़ें। देखो ये हमारी आगे भी मिल रही है, ये सिर्फ यहाँ पे नहीं, ये देखो खींची तो हमने यहाँ पे, पर लेकिन ये सिग्नल दे रही है आगे भी, क्योंकि ये लगभग वो ही रहती है। अब यहाँ पे देखो इस पे, यहाँ पे भी देखो कितना अच्छा हमें सिग्नल मिल रहा है।
ये देखो, ये बार बार इस पे सपोर्ट लेके फिर इस तरफ जा रहा है। मैं आपको आगे भी मतलब बहुत सारी चीज़ें दिखाऊंगा जिससे कि आप बार बार दिखाऊंगा। ये मैं इन्हें डिलीट कर देता हूँ। अब हम पीछे के दिन चलते हैं। ये हर रोज़ काम करती हैं, अगर आप पे खींचना आ गया ये चीज़ें हर रोज़ काम करती हैं। सबसे पहला रूल क्या था हमारा, हमें कहाँ पे लेने हैं, पहले हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस को पहचानना है। हमारी कैंडल कहाँ पे क्लोज हुई और कहाँ पे ओपन हुई थी। ये हमारे लिए क्या होगा, देखो अगर यहाँ पे हमारी ये रजिस्ट कर गई ना दूसरी कैंडल और तुरंत नीचे आ गई, अगर इसने इसे ब्रेक कर दिया तो ये देखो कितने नीचे आ गई। तो यहीं से ही हमें एक तो पता लग गया, जिसे जीरो नॉलेज भी है ना वो इंसान भी इससे प्रॉफिट बना सकता है अगर वो सपोर्ट लाइन और ट्रेंड लाइन खींचना सीख गया तो। यहाँ पे देखो, क्योंकि अगर ये इसे ब्रेक करेगा, इसे ये जहाँ पे ओपन हुई थी, तो ये डेफिनेटली एकदम से डाउन नीचे जाएगा और ये दिखा रहा है साफ साफ। तो यहाँ पे अब मैं आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये रुक जाओ थोड़ी सी, यहाँ पे आपको किसी भी कैंडल को सिलेक्ट करना है और उससे होती हुई जहाँ पे कट कर रही है अभी भी प्रॉपर सिलेक्ट नहीं हुई। अभी भी ये सिलेक्ट नहीं हो रही, रुक जाओ, थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है, मैं इसे कर देता हूँ एक बार। ये देखो, मेरा कहने का मतलब ये है, अगर ये आएगा तो यहाँ पे हमें सेलिंग पोजीशन नहीं लेनी। सेलिंग पोजीशन किस सिचुएशन पे लेनी है, जब ये ऊपर जाके फिर से इस लाइन पे टकराएगा, यहाँ पे हम सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि हमें पता है इसे रजिस्ट करके फिर से नीचे आएगा, तो हम यहाँ तक का प्रॉफिट कमा सकते हैं। दूसरा यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है, हमारा रूल क्या है, जब भी इस लाइन को ब्रेक कर देगा तो हमें बाइंग पोजीशन बनानी है। यहाँ पे इसने इस लाइन को ब्रेक कर दिया तो यहाँ से यहाँ तक की हम बाइंग पोजीशन बना सकते थे। तो यही चीज़ आपको इसमें ध्यान रखनी है। मैं आपको और भी दिखा देता हूँ, ये कैंडल बनती रहती है, बस हमें पहचानना होता है कि हम कहाँ पे बाइंग ले रहे हैं, कहाँ पे सेलिंग ले रहे हैं। देखो ये सपोर्ट लेते जा रहे हैं यहाँ पे, जब ये इसे ब्रेक करेगा तो इसका मतलब बाइंग लेनी है। यहाँ पे इसने ब्रेक करा तो यहाँ से अगर हम बाइंग लेते तो ये चीज़ आ गई। दूसरा मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताऊंगा, देखो एक चीज़ और ध्यान रखना कि जब भी बाइंग पोजीशन अगर यहाँ से ले लोगे, चलो यहाँ से भी कोई दिक्कत नहीं, पर लेकिन बाइंग पोजीशन ऐसी सिचुएशन पे लेनी चाहिए जैसे यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया। कई बार ये क्या करता है कि ये जानबूझ के हमें ग्रीन सिग्नल दिखाता है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये इसने ब्रेक कर दिया, ये फिर से रेड बन गया, क्योंकि ये विक ऊपर दिखाई दे रही होगी आपको। ये कई बार हमारे स्टॉप लॉस लेने के लिए ऊपर जाता है और हमें एक मतलब ऐसा धोखा लगता है कि अब हम बाइंग ले सकते हैं। यहाँ पे देखो ये रिट्रेस हुआ, अगर हम यहाँ पे बाइंग लेते तो ये ज़्यादा बेटर रहता है। यानी कि अगर इसने ब्रेक कर दिया तो इंतजार करो इसके वापस आने का, और जब ये वापस आ जाए रेड कैंडल बना के तब आप यहाँ पे बाइंग पोजीशन ले सकते हैं। फिर ये कहाँ तक आएगा, यहाँ पर तो यहाँ तक आया, कभी-कभी ये यहाँ तक भी आ जाता है। इस पे सपोर्ट लेके इस ट्रेंड लाइन पे फिर ऊपर चला जाता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखो हमेशा ही, मतलब आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना ही पड़ेगा, हमेशा मतलब बिल्कुल सेम ही चीज़ें नहीं होगी, आपको मार्केट के हिसाब से सोचना पड़ेगा। क्योंकि अगर हमेशा ही लगभग सेम चीज़ें होती रही तो हर कोई इस मार्केट से प्रॉफिट बना लेगा, जो कि इतना आसान नहीं है। देखो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई दे रही होगी, यहाँ पे मार्केट ऊपर ही बना रहा, जो ये आपको ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही होगी, ये देखो यहाँ पे हमें बार बार बाइंग पोजीशन मिल सकती थी। ये किस दिन का है, ये 28/9 का है, ठीक है। चार्ट यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक कैंडल ऊपर गया, फिर रजिस्ट करके फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर रजिस्ट करके फिर यहाँ से ऊपर गया। तो अगर हमें बार बार हिट होता हुआ दिखाई दे रहा है और इस ट्रेंड लाइन पे ही ट्रेंड कर रहा है, अगर ये यहाँ पे नीचे आए तो हम यहाँ से बाइंग ले सकते थे, क्योंकि हमें पता है कि इस कैंडल पे दूसरी बार सपोर्ट लेने आएगा। जैसे यहाँ पे सपोर्ट लेने आए तो हम यहाँ से बाइंग पोजीशन ले सकते थे, यहाँ से न लेके तो इतनी बाइंग पोजीशन लेते, यहाँ तक का प्रॉफिट बुक कर लेते। फिर ये नीचे आता, जैसे ही रेड कैंडल बनी फिर हम सपोर्ट का इंतजार करते, फिर यहाँ से प्रॉफिट बुक कर लेते। तो ये चीज़ें हमें मार्केट में पहचाननी पड़ती है, हर रोज़ अलग-अलग होती है। मैं आपको आज बहुत सारे तरीके में आगे पीछे आपको सारी जगह करके दिखा दूंगा, जिससे कि आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ पाए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये भी एक वैसा ही ट्रेंड बन रहा है। ये देखो यहाँ पे एक कैंडल नीचे आया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर ऊपर गया, तो ये तो हम यहाँ से बाइंग पोजीशन लेते या फिर हम इंतजार करते इसके यहाँ आने पे, यहाँ से हम बाइंग पोजीशन ले सकते थे क्योंकि ये कट करके नीचे नहीं गया। देखो मैं आपको पीछे इसलिए समझा रहा हूँ ताकि आप इसे रिलेट कर पाओ कि सारी चीजें लगभग सेम ही हैं, हम जो थ्योरी अप्लाई कर रहे हैं वो सेम ही है। हमें किस सिचुएशन पे बाई करना है, किस सिचुएशन पे सेल करना है, मैं आपको एक मिनट के चार्ट पे भी दिखा देता हूँ, क्योंकि कुछ लोग इसे एक मिनट के चार्ट पे करना पसंद करते हैं, क्योंकि एक मिनट के चार्ट पे ये थोड़ी और ज़्यादा एक्यूरेसी दे देता है, यानी कि हम जल्दी ही अपने प्रॉफिट और लॉस को बुक कर लेते हैं। एक मिनट के चार्ट पे ये और अच्छे थोड़े से सिग्नल दे देता है। जैसे यहाँ पे देखो, ये बार-बार इसे सपोर्ट कर रहा है, ये देखो ये देखो कितनी अच्छी ट्रेंड लाइन है। अगर हम यहाँ पे बाई करते, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, ये किस दिन का है, यानी कि ये लगभग एक बजे के आसपास का दिखा रहा है आपको, एक बज के बीस मिनट पे। तो फिर यहाँ पे गया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया, तो हम यहाँ से बाइंग पोजीशन ले सकते थे, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया तो यहाँ से बाइंग पोजीशन ले सकते थे, फिर ऊपर गया। तो इस तरीके से देखो मतलब बहुत सारे सिग्नल मिलते हैं हमें, आप कहीं पे भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे मैं एक और ड्रॉ कर देता हूँ, ये देखो कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। यहाँ से ऊपर गया, फिर यहाँ पे मतलब सपोर्ट लेने के वापस वापस आया, यहाँ से हम बाइंग पोजीशन ले सकते थे। यानी कि एक मिनट के चार्ट पे ये और ज़्यादा एक्यूरेसी दिखाता है। पर लेकिन मैं फिर भी सजेस्ट करूंगा आप मतलब दोनों में से किसी का भी कर लेना, वन मिनट का कर लेना या फिर फाइव मिनट का कर लेना, लेकिन आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना आना चाहिए। इससे आप इसे कहते हैं मतलब प्राइस एक्शन, यानी कि मार्केट में जो भी लाइव चल रहा है आप उसे सीधे तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको पीछे ले जाता हूँ, ये डिस्कस कर रहे हैं हम बैंक निफ्टी का, ठीक है। किसी भी चीज़ में आप इसे अप्लाई कर सकते हो, कोई भी स्टॉक हो। मैं आपको बैंक निफ्टी में, क्योंकि ज़्यादातर लोग मतलब बैंक निफ्टी में ट्रेड करना पसंद करते हैं, इसलिए मैं आपको वो चीज़ समझा रहा हूँ। हम और पीछे चले थे, कहीं भी चले जाओ, मैं मतलब पर्टिकुलर आपको कोई एक जगह नहीं कहता, कहीं भी देख लो, ये थ्योरी हमेशा ही काम करेगी और बहुत ज़्यादा अच्छा खासा प्रॉफिट भी देगी। कहीं भी देख लो, जहां भी आपका मन करे, जैसे यहीं पे अप्लाई कर लो, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी हमने, अगर ये इसे ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली ऊपर जाएगा। तो देखो हम यहाँ से कितने पॉइंट का प्रॉफिट ले सकते थे। ये कितने पे है, 724 पे। अब कहाँ पे गया, अब गया ये लगभग 817 पे, लगभग 100 पॉइंट अप गया। देखो यहाँ से कितना मतलब हमें अच्छा खासा मूव मिला। कहीं भी अप्लाई कर लो, यहाँ पे अप्लाई कर लो कि ये सपोर्ट दिखा रहा है, मतलब आपको ये सिग्नल आपको ढूंढने पड़ेंगे कि कहाँ पे सपोर्ट दिखा रहा है या किस तरीके से सपोर्ट दिखा रहा है, कब हमें बाइंग करनी है, कब सेलिंग करनी है। सीधा आराम से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो। ये देखो ट्रेंड दिखा रहा है, मतलब हमें पता लगता रहेगा कि कब हमें सेल करना है या कब बाई करना है। जैसे यहाँ पे अगर हम सेलिंग पोजीशन ले रहे हैं तो जब भी इस लाइन पे हिट करेगा तो हम सेलिंग पोजीशन ले सकते हैं, यहाँ से सेल कर दो, फिर इंतजार किया, फिर वापस आया, फिर सेल कर सकते हैं। और अगर ये ब्रेक करके ऊपर चला गया तो बाइंग पोजीशन ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें समझो।
ठीक है, हम इस दिन चलते हैं। यहाँ पे मैं फाइव मिनट ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे चलो अभी मैं आपको एक और दिखा देता हूँ, ये चीज़ें और देखो। यहाँ पे देखो कितनी अच्छी सपोर्ट दिखाई दे रहा है हमें। ये देखो कितना अच्छा खासा हम प्रॉफिट ले सकते थे। ये सपोर्ट बन रहा है, हमें पता लग गया कि ये सपोर्ट बन रहा है। यहाँ से अगर बाइंग पोजीशन लेते तो यहाँ तक का प्रॉफिट ले सकते थे, या फिर अगर मिस हो जाती है रैली कोई बात नहीं, हमें पता है कि ये सपोर्ट तो यहीं पे लेगा, यहाँ से हम बाइंग पोजीशन ले सकते थे, इतना प्रॉफिट बुक कर सकते थे। अगर ये भी मिस हो जाती तो कोई बात नहीं, फिर इंतजार करते, फिर यहाँ तक का प्रॉफिट ले सकते थे, फिर इसी तरीके से हम चल सकते थे। तो सपोर्ट लाइन आपको ड्रॉ करना पता लग गया। मैं फिर से फाइव मिनट के चार्ट पे चलता हूँ, जैसे क्योंकि मुझे पर्सनली पसंद है फाइव मिनट का, पर लेकिन मैं वन मिनट का देख लेता हूँ क्योंकि इससे थोड़ी ज़्यादा एक्यूरेसी आ जाती है, बाकी और कुछ चीज़ें नहीं है। तो ये चीज़ आपको पता लग गई हम कहाँ पे थे। मैं कुछ पीछे चला जाता हूँ, जिससे कि ये तो सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस कर दी थी, जिससे कि आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ पाए कि हमारा ये चीज़ वाकई में ही काम करती है कि नहीं। जैसे यहाँ पे देखो कितना अच्छा खासा सपोर्ट बन रहा है। आप कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं इसे, किसी भी स्टॉक पे। यहाँ पे देखो ये मैंने ड्रॉ कर दिया। यहाँ पे देखो इस स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लिया, ये फिर से ऊपर गया, तो यहाँ से हम बाइंग कर सकते थे। अगर यहाँ पे मिस होगा तो कोई बात नहीं, फिर से सपोर्ट लेने आया, यहाँ से बाई कर सकते थे। अगर ये भी मिस हो गया, फिर ऊपर गया, फिर इंतजार करते, फिर जब सपोर्ट लेने आता, फिर बाई कर लेते, यहाँ तक बाई कर लेते, फिर मिस हो जाता, फिर यहाँ से बाई कर लेते। यानी कि हमें बार बार बाइंग पोजीशन दे रहा है। ट्रेंड लाइन हमें सिर्फ वो ही बताती है। दूसरा ब्रेकिंग पोजीशन का हमें कैसे पता चलता, हम ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते, यहाँ पे हमने ये ड्रॉ करी, यहाँ पे बार बार रजिस्ट करके आ रहा है, अगर इसे ब्रेक कर देगा तो तब ये ऊपर चला जाएगा। और सपोर्ट रेजिस्टेंस का हमें पता कैसे चलेगा, क्योंकि दोनों चीजें हमें एक साथ ड्रॉ करनी है, सपोर्ट भी और ट्रेंड लाइन भी। क्योंकि अभी मैंने आपको ये ट्रेंड लाइन बताना सिखाया, मैं थोड़ा सा आपको सपोर्ट के बारे में सिखा देता हूँ। जैसे हम इसी दिन का पकड़ो, ये किस दिन का है, ये सोलह नौ का है। पहला सपोर्ट क्या था हमारा, जो लास्ट वाली कैंडल क्लोज हुई थी हमारी, इससे पहले दिन, सोलह नौ से पहले दिन, उसका हाई पहला सपोर्ट हमारा, उसका लो, रुक जाओ एक बार मैं ये लाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। जो पहली कैंडल क्लोज हुई थी मतलब लास्ट वाली, उसका हाई और उसका लो पहले तो हमारे ये हो गए। दूसरा जो हमारी आज की कैंडल है वो कहाँ पे हाई मारा उसने, पहला वो, दूसरा जो लो मारा वो देखो ये यहीं पे काम कर रहे हैं। जैसे अगर इसे ब्रेक करके गया तो यहाँ पे रजिस्ट करके वापस आ रहा है। इस चीज को समझो, ये यहाँ पे रजिस्ट कर रहा है तो हमें ऑटोमेटिकली पता लग रहा है, यानी कि ट्रेंड लाइन भी हमारा बेहतर काम कर रही है और ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी। अगर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने नहीं आते तो मैं प्राइवेट पॉइंट से भी समझाए हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। दूसरा, जिस दिन का जो लो होगा हम उसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि जब ये लो को ब्रेक करेगी, अगर इसके पास आएगी तो ये यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जा सकती है, अगर ब्रेक कर दिया तो इससे नीचे जा सकती है। तो यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर यहीं पे गई, यहाँ पे इसने रजिस्ट किया, क्योंकि हमारा क्या था, ये दिन का जो पहली कैंडल ने लो बनाया था वो था। देखो कितना अच्छा रजिस्ट कर रहा है। ये चीजें बहुत ही काम की है, मतलब है ये छोटे छोटे पॉइंट, हर कोई ट्रेडर आपको ये चीजें नहीं बताता, लेकिन ये हमें बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। कहीं भी देख लो, देखो ये सिर्फ हमारे एक ही दिन में काम नहीं करते, ये हर रोज काम करते हैं। ये भी आपको दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे। इन चीजों को मतलब सीखना करो, मतलब सीखो, प्रैक्टिस करो इनकी थोड़ी बहुत, जिससे कि आपको अच्छे तरीके से पता लग जाए। आपको इस वीडियो से क्या बेनिफिट हुआ इसमें बस मैं आपको यही सिखाना चाहता था कि आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं और ट्रेंड लाइन किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं जो मार्केट में हलचल हो रही है उससे, और अपना अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। आप इसी तरह की और वीडियोस चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं ऐसी और डिटेल में वीडियो बना दूंगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.